How to solve first layer in Rubik cube created by Amit Yoga. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप 1st layer को सॉल्व करें। सबसे पहले मैं आपको वी कैसे बनाते हैं यह आपको बताऊंगा, तब उसके बाद मैं आपको टी कैसे बनाते हैं यह आपको बताऊंगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये टी है। And now how to make V in Rubik cube. जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये बना हमारा वी और ये बना हमारा वी। इसी तरह से आपको चारों के चारों पीस में मैं वी कैसे बनाता हूँ ये बताऊंगा।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि ऊपर का ये हमारा पूरा कलर सही है, बट अभी हमारी ये वाली लेयर ख़राब है। इसको देखने के लिए ये कर लीजिए, हमारी फर्स्ट लेयर अभी ख़राब है। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें फर्स्ट लेयर सॉल्व करनी है बेस इसके बेस पे। हमें ये सोच समझना पड़ेगा कि हमारा ये कलर हटेगा तभी यहाँ पे ये वाला कलर, यहाँ पे ये वाला कलर ऐसे करके। अभी मैं आपको इसे वीडियो के माध्यम से समझाऊंगा। जैसे अभी आपको क्या देखना है, हमें सबसे पहले देखना है वी, हमारा वी कहाँ कहाँ पे बन रहा है। जैसे हमारा ये वी बन रहा है, यहाँ पर हमें चाहिए रेड, यहाँ पे हमारा ये सेट है, यहाँ पर हमारा ये सेट है, और यहाँ पे हमारा ये सेट है। अभी हमें वी के लिए यहाँ पे कौन सा कलर चाहिए, हमें चाहिए ऑरेंज एंड ग्रीन। अब हमें ऑरेंज एंड ग्रीन कहाँ है, हमें दिख रहा है ये ऑरेंज एंड ग्रीन, मतलब हमें ये वाला कलर, ये वाला पीस निकाल करके, ये वाला पीस हटा करके इधर चाहिए, ठीक है। तो अभी हम पहले इसे करेंगे नीचे, इसे करेंगे इधर और इसे करेंगे ऊपर। अब ये हमारा कलर यहाँ से हट के आ गया इधर। अब हमें ये वाला कलर कहाँ लगाना है, ये लगाना है हमें इधर में। तो हम इसको पहले इसके नीचे लाएंगे और यूज़ करेंगे हम इसके लिए C2 method का। ये वाला इधर, ये हम करेंगे इधर, ये नीचे, इस साइड एंड ये ऊपर। अब ये कलर आ गया हमारा इधर। अब हमें इसके लिए क्या है, कौन से नीचे कलर है, एक है ब्लू एंड एक रेड। अब हमें देखना है ब्लू एंड रेड का है, रेड एंड ब्लू ये है, हमें ये वाला कलर चाहिए इधर में। तो हम ये इधर करेंगे, ये करेंगे नीचे, ये इस साइड और ये ऊपर। अब आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर ये भी बन गया, ये भी बन गया, ये भी बन गया और ये भी बन गया। इसमें हमारा टी भी बन रखा है।
How to make a T in Rubik cube. जैसा कि आप देख सकते हैं ये हमारा टी बना हुआ है एंड this ये हमारा बना टी।
पहले हमें अब ये भी तो सॉल्व करने पड़ेंगे ना, तो साफ सी बात है मैं ये दिखाता हूँ। पहले हमें देखना है कि इसके नीचे कलर कौन सा है। ये है ब्लू। ब्लू कहाँ पर आएगा हमारा, ब्लू आएगा इधर में। तो हमें पहले ये वाला जो पीस है इसे निकाल कर इसे यहाँ से हटा के इधर लगाना है। तो ये कैसे करेंगे, ये आएगी कलर नीचे, अब ये हमारा कलर आ गया है इसके यहाँ पे। अब हमें इसके लिए क्या करना होगा, हमें इसको लगाना है ऊपर। तो सेम मेथड हम यूज़ करेंगे E3 का। पहले ये जाएगा लेफ्ट, ये नीचे, ये इधर और ये ऊपर। अब ये हमारा कलर लग गया इधर में। अब इसके नीचे कौन सा कलर है हमारा, ऑरेंज। ऑरेंज कहाँ लगेगा, इधर। तो इसके लिए भी अगेन हम C3 method का, ये इधर लेफ्ट, ये नीचे राइट एंड then ऊपर। अब ये कलर हमारा लग गया इधर। अब इसके बाद हमारे पास कौन सा कलर है, रेड। रेड कैसे लगेगा इधर में, पहला हम ये इधर अगेन E3। अब मैं E3 method के अलावा एक नया मेथड आपको बताता हूँ, क्या पता आपके लिए यूज़फुल हो, बट मेनली मैं E3 वाले को प्रेफर ज़्यादा करता हूँ। बट आपको एक नया मेथड सिखाने के लिए मैं ये सिखा देता हूँ कि जैसे हमें कलर इधर लगाना है तो इसके लिए क्या करेंगे, ये इधर हम इस कलर को करेंगे नीचे। अब ये हमारा कलर यहाँ से उठ करके आ गया है E2 पे। अब ये E2 से इधर आ लग सकता है, नहीं लग सकता है, ये देखिए। तो हम ये ऐसे में लगा देते हैं। ट्राई कर लीजिए, अगर कुछ नया मिलता है, कुछ नया सीखने को मिलता है तो बहुत ही बढ़िया। अब ये हमारी 1st layer हो गई है सॉल्व, आप देख सकते हैं। तो ये अब आ जाएगा इधर और ये इस तरीके से पूरा का पूरा colour solve।
Summarise of this section. पहले आपको वी बनाना है, तब उसके बाद आपको टी पर फोकस करना है। आपको इस तरीके को कम से कम 30 बार प्रैक्टिस में लाना होगा और 20 सेकंड के अंदर 1st layer को बना लेना होगा। आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेरी दी हुई दोनों ट्रिक्स को बनाने में 1.20 सेकंड लगने चाहिए और आप चाहें तो कम से कम कितना भी टाइम ले सकते हैं। I hope कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको मेरी पहले की वीडियोस को देखना है जिसमें मैंने ज़ीरो क्रॉस की हैक वीडियो दी हुई है या रूबिक क्यूब के एक कलर को कैसे सॉल्व करना है यह देखना है, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाकर उन वीडियो के लिंक पर क्लिक करके उन वीडियो को देख सकते हैं।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो आप इसे लाइक करें और अगर लगता है यह वीडियो किसी के लिए फ़ायदेमंद है तो इसे शेयर करें via Facebook, Twitter and so on. मेरे न्यू अपडेट्स पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर मन में कुछ बात रह गई हो तो प्लीज़ कमेंट करें।
Thank you. जय इबीज, जय भारत।